दोस्तो नाखुन काटने पर दर्द क्यों नहीं होता है कैसे कौल लगाने पर इंटरनेट के स्पीड तेज हो जाती है और मुकेस अम्मानी के बिजली का बिल कितना आता है यह सब जानने के लिए बने रहना विडियो के एंड था 20 जब एक मां अपने बच्चे को जन्म देती है उस वक्त उसे इतना दर्द होता है जितना हमारे सरीर की 20 हडियां तूटने पर होता है 19 अगर कोई व्यक्ती ज़्यादा तर अपने नाकून चबाता रहता है तो इसका मतलब है कि वो या तो परेशान है या फिर किसी चिंता में डुबा हुआ है NUMAR 18, जब कोई व्यक्ति सच बोलता है तो उसके हाथ जादा हिलते हैं वहीं अगर कोई व्यक्ति जूट बोलता है तो वह अपने सरीर में काम गतिविदी करता है नमर 17 अगर आपको बहुत ज़्यादा हसी आ रही है और आपकी हसी रूक नहीं रही तो आप अपने सरीर पर चोटी नूच सकते हैं इसे आपकी हसी बंद हो जाएगी नमर 16 हमारे हाथ की सबसे ज़्यादा सम्वेदन सील उंगली अंगुठे के बाद वाली उंगली होती है नमर 15 हमारे होटों की तुअचा तीन से चार परतों से मिलकर बनी होती है जिसकी बज़े से होटों का रंग गुलाबी और लाल नजर आता है नमर 14 अगर किसी की लंबाई काम है तो इसका 90% मतलब है जिस समय वह ब्यक्ति गरवासय में था उस समय उसकी माच चिंतित होगी नमर 13 मनुभैग्यान तत के अनुसार कोई व्यक्ति अगर जरासी बात पर गुससा हो जाता है तो इसका मतलब है वह अपने जीवन में प्यार का महद्दू चाहता है नमर 12 बुद्धिमान लोगों को समान बुद्धि वाले लोगों की तुलना में जल्दी गुसा आता है नमर 11 यदि कोई व्यक्ति हमें अंदेखा करता है तो हमारे सरीर में वह रसायन बनता है जो चोट लगने पर बनता है नमर 10 अगर किसी व्यक्ति को जरूरत से ज़्यादा नींद आती है तो आप समझ सकते हैं कि वह अंदर से परेशान नमर 9 अगर किसी व्यक्ति को 12 दिन तक ना चलाया जाए तो उससे उसकी मौत हो जाती है नमर शीक्स जो लोग नौन वेज खाना पसंद करते हैं वो अपनी पूरी जिन्दगी में लगबग साथ हजार से ज़्यादा जनवरों को खा चुके होते हैं नमर फाइप एक व्यक्ति अपने पूरे जीवन में जितनी दाड़ी बनाने में समय लगाता है मैं उसके पूरे जीवन के छो महिने होते हैं नमर फोर अगर आप जरूरत से ज़्यादा सोते हैं तो आपका मन और ज़्यादा सोने के लिए करता है नमर फिरी आपने कभी न कभी सोचा ही होगा कि नाखुन काटते समय दर्द क्यों नहीं होता है जब भी हमारे बौडी में थोड़ा सा कट लगता है तो बहुत दर्द होता है और नाखुन बाल काटते समय दर्द क्यों नहीं होता है इसके पीछे एक रिजन है नाखुन और बाल जो होते हैं वह डेट सेल से बने होते हैं जिसमें वलड नहीं होता है पहले डेट सेल से होता है उसे काटे या ना काटे फर्क नहीं पड़ता है आलिसान एटिलिया में एक महिने में कूल बिजली की खपत लगवग 6,37,000 यूनिट होती है अगर इसे रूपिये में कनवर्ट करें तो मुकेस अमानी के बिजली विल 70,000,000 रूपिया होता है जो की बहुत ज़्यादा है तो प्रेंट अगर विडियो अच्छे लगी हो तो प्लीज लाइक करें अगर आप चैनल पे नहीं हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें थैंक्यू माई डियर प्रेंट